Breaking News ICSI का इंपॉर्टेंट announcement CSEET November 23 students के लिए। ये आज का डेट का बहुत ही इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है। प्लीज स्टूडेंट्स वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा। जैसे ही नोटिफिकेशन आया सबसे पहले यूट्यूब पे Chartered studies आप लोगों को अपडेट करता है और साथ में आपको गाइडेंस भी प्रोवाइड करता है। तो प्लीज स्टूडेंट्स वीडियो को पूरा लास्ट तक देख लीजिए। आपके मन में एग्जाम रिलेटेड जितना सारा डाउट होगा वो डाउट भी क्लियर कर देगा। और हाँ, पिछले तीन सालों से Chartered studies सबसे पहले अपडेट करता आ रहा है और ये नोटिफिकेशन को भी सबसे पहले आप लोगों के साथ शेयर कर रहा है। तो प्लीज स्टूडेंट्स कमेंट बॉक्स में thank you जरूर बोलिएगा और इस वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिएगा CSEET November 23 students के साथ। और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए ताकि सीएस रिलेटेड एक भी इंपॉर्टेंट अपडेट और अनाउंसमेंट मिस ना हो पाए। ऑफिशियल नोटिफिकेशन को देखने के लिए ICSI के ऑफिशियल वेबसाइट पे चलना पड़ेगा। तो चलिए चलते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पे। जैसे ही आप लोग ऑफिशियल वेबसाइट पे आओगे, लेटेस्ट अनाउंसमेंट वाला सेक्शन पे क्लिक करोगे, यहाँ पे देखोगे आज का डेट का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। बट नोटिफिकेशन पे क्या लिखा हुआ है, 30 अक्टूबर 2023 के डेट का। लेकिन स्टूडेंट्स अभी जस्ट ये नोटिफिकेशन ऑफिशियल वेबसाइट पे पब्लिक हुआ है, क्योंकि Chartered studies का पूरा टीम देखता रहता है कि कब क्या ऑफिशियल नोटिफिकेशन है और सबसे पहले अपडेट कर पाए। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, CSEET November 23 का मॉक टेस्ट कब हो रहा है, 1 नवंबर 2023 को। क्या ये कंपलसरी है? अगर मॉक टेस्ट के एग्जाम में नहीं अपीयर करोगे तो 4 नवंबर को जो एग्जाम हो रहा है उसमें कोई प्रॉब्लम हो सकता? उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। लेकिन स्टूडेंट्स अगर आपको ऑनलाइन एग्जाम है, फैमिलियर होना चाहते हो टेस्ट से, तो मॉक टेस्ट एग्जाम में जरूर अपीयर करो। मॉक टेस्ट के एग्जाम में अपीयर करोगे तभी जाकर के 4 नवंबर के एग्जाम में आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा। और वही स्टूडेंट्स 4 नवंबर के एग्जाम में अपीयर नहीं कर पाते या सही से एग्जाम नहीं दे पाते, जो लोग मॉक टेस्ट के एग्जाम में अपीयर नहीं करते, तो प्लीज स्टूडेंट्स 1 नवंबर को मॉक टेस्ट हो रहा है, इसके रिलेटेड यूजर आईडी पासवर्ड आपको 12 घंटा पहले आपके रजिस्टर्ड मेल पे या नहीं तो एसएमएस के थ्रू सेंड कर दिया जाएगा और साथ में टाइमिंग भी लिखा होगा। और कोशिश ये करना कि जिस लैपटॉप या डेस्कटॉप पे मॉक टेस्ट एग्जाम दे रहे हो उसी पे 4 नवंबर वाला भी एग्जाम देना, ताकि आप फैमिलियर हो जाओ, कोई भी दिक्कत ना हो। क्या मॉक टेस्ट डेट में चेंज हुआ है? कुछ स्टूडेंट्स मुझसे पूछ रहे थे, जो कि मैं 2 दिन पहले अपडेट कर दिया था। ध्यान से बातें को सुन लेना, अनाउंसमेंट आने से पहले ही मैंने अपडेट कर दिया था कि आप लोगों का मॉक टेस्ट 1 नवंबर को होने वाला है। आज के डेट में ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया था। ये तो आप लोगों का प्यार है ना, जो Chartered studies सबसे पहले अपडेट करता है। और वही हुआ कि 1 नवंबर को ही मॉक टेस्ट हो रहा है, कोई भी चेंज नहीं है डेट में। तो रेडी रहो आप लोग मॉक टेस्ट के लिए। मॉक टेस्ट एग्जाम देना हो या आपको फाइनल एग्जाम देना हो, सिर्फ ब्राउजर को डाउनलोड करना पड़ेगा। कैसे क्या डाउनलोड करना, इस टॉपिक पे भी मैंने वीडियो बना रखा है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एडमिट कार्ड और साथ में कोई भी गवर्नमेंट आईडी प्रूफ आपके पास होना चाहिए। CSEET का एडमिट कार्ड और कोई भी गवर्नमेंट आईडी प्रूफ जैसे कि Aadhaar card, PAN card, driving licence.
Aadhaar card, PAN card, driving licence, एक बार फिर से बोलना है, वोटर आईडी कार्ड, इन सब में से कोई एक चीज अपने पास जरूर रखिएगा और साथ में एडमिट कार्ड रखिएगा mock test exam के दौरान और जो कि 4 नवंबर को जो एग्जाम हो रहा है उसके दौरान। और हाँ, बहुत जल्द वीडियो देखने को मिल जाएगा लाइव डेमो, कैसे आप लोग मॉक टेस्ट के एग्जाम में अपीयर करोगे और कैसे आप लोग 4 नवंबर को जो एग्जाम हो रहा है उसके लिए अपीयर करोगे। अभी से चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए और इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा CSEET November 23 students के साथ। कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स ओपन है, वहां पे।